Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में क्या आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि hospital में Savi की बिगड़ी हालत, तो वहीं अन्वी ने फाइनली तोड़ी अपनी चुप्पी और ईशान को बताया Savi के साथ हुए हादसे का पूरा सच। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां होली फंक्शन के बाद Savi के साथ एक खतरनाक हादसा होने वाला है, तो वहीं Savi के साथ ये हादसा अन्वी को बचाने के चक्कर में होने वाला है, जहां हादसे की वजह से Savi की जान पर बड़ा खतरा मंडराने वाला है, जहां डॉक्टर भी ये साफ-साफ कह देंगे कि Savi जी की हालत बहुत ही ज़्यादा नाजुक है, हमें जल्द से जल्द इनकी सर्जरी करनी होगी, वरना इनकी जान को बचा पाना मुश्किल हो जाएगा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां डॉक्टर के बड़े खुलासे से ईशान के होश ही उड़ जाएंगे, उसे समझ नहीं आ रहा होगा कि आखिर वो करे तो क्या करे। तो वहीं अक्का साहिब भी ईशान के चलते hospital आ जाएंगी और उनको Savi की हालत से कोई लेना देना ही नहीं होगा और वो वहाँ पर भी Savi के लिए खरी खोटी बातें ही सुनाने लग जाएंगी कि इस लड़की के तो आदत ही बन गई है रोज़ कुछ ना कुछ बखेड़ा खड़ा करने की, कभी मेरे बेटे और कभी खुद की जान खतरे में डालने की। जहां अन्वी को अंदर ही अंदर रिग्रेट फील हो रहा होगा और वो ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर देगी। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां ईशान अन्वी के पास आएगा, उसे संभालने की कोशिश करेगा और उसे चुप करवाएगा, लेकिन अन्वी चुप नहीं होगी और ईशान से ये कहते हुए नज़र आने वाली है कि ईशान दादा, आज जो कुछ भी Savi के साथ हुआ वो मेरी ही वजह से हुआ है, मैंने ही पहुंचाया है उसे इस हालत में। वो तो मेरा साथ दे रही थी, मुझमें हिम्मत जगा रही थी, खुद के लिए स्टैंड लेने को बोल रही थी। उसने मुझसे कहा था कि मुझे घर वालों को सच बता देना चाहिए, लेकिन मैं डरती रही, उसकी एक बात नहीं मानी और आज मेरी ही वजह से वो hospital में ज़िंदगी और मौत के बीच लड़ाई लड़ रही है। जहां ईशान कंफ्यूज्ड हो जाएगा और पूछेगा कि अन्वी बात क्या है, मुझे सिर्फ और सिर्फ सच जानना है। तो वहीं अन्वी सारा सच बता देगी कि मुकुल मामा बचपन से मुझे हैरास करते आ रहे हैं, बार-बार वो मेरे करीब आने की कोशिश करते हैं, मैंने अपनी बदनामी के डर से ये बात छुपाई थी और आज भी उन्हीं की वजह से मेरे साथ गलत होने ही वाला था और मुझे बचाने के चक्कर में Savi के साथ हादसा हो गया। तो वहीं दोस्तों ईशान के हिल जाएगी पैरों तले ज़मीन मुकुल मामा की सच्चाई जानकर। तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।